हेलो फ्रेंड्स, सभी का स्वागत है एक और नई video में। अगर आपने रेलवे के पीआरएस काउंटर से या फिर ऑनलाइन आईआरसीटीसी की वेबसाइट से या किसी साइबर कैफे में जाकर के Train ticket बुक की है और आपकी जो टिकट है बुकिंग हो भी गई है, लेकिन जो टिकट बुक हुई है वो confirm नहीं हुई है, वेटिंग में है, तो ऐसे में आप कैसे चेक करोगे कि आपकी जो टिकट है वो confirm हुई है या फिर नहीं, यानी उसका जो भी वेटिंग स्टेटस है, pnr status है वो क्या है। तो आज की इस video me maine apko सारा process दिखाऊंगा कि किस तरीके से आप घर बैठे ही चेक कर सकते हैं कि आपने जो भी टिकट बुक की थी जो कि वेटिंग में है उसका करंट स्टेटस क्या है, यानी आपकी जो वेटिंग टिकट है वो confirm हो पाई है या फिर नहीं। तो चलिए बगैर देर किए इस video को स्टार्ट कर लेते हैं। बट video में आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले तो आपको अपने ब्राउज़र को ओपन करके सर्च बॉक्स में टाइप करना है pnr status और टाइप करके जब आप सर्च करेंगे तो आपको फर्स्ट नंबर पे इंडियन रेलवे की ये जो वेबसाइट है ये मिल जाएगी, जहाँ से आप अपना pnr status check कर सकते हो, यानी ये पता कर सकते हो कि जो भी टिकट आपकी वेटिंग में बुक हुई है वो अभी उसका जो करंट स्टेटस है क्या है, यानी वो confirm हो पाई है या फिर नहीं। तो इसके लिए आपको इस वाले लिंक पे क्लिक कर देना है, यानी फर्स्ट नंबर पे जो लिंक है उसी पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे आपको एक बॉक्स देखने को मिलेगा जिसमें आपसे आपका जो pnr number है वो पूछा जा रहा है। अब ये जो pnr number है आप अपनी टिकट चेक कीजिएगा, आपके टिकट के लेफ्ट साइड में ऊपर वहाँ पे आपको pnr number देखने को मिल जाता है। तो वो pnr number यहाँ पे आपको इस बॉक्स में एंटर करना है और सबमिट के बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट के बटन पे क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे आप नेक्स्ट पेज पे आ जाएंगे जिसमें आपकी सभी डिटेल यहाँ पे आपको शो कर जाती है। आपकी ट्रेन की डिटेल यहाँ पे आपको शो करेगी, train number, train name, boarding date, यानी जिस भी डेट पे आप जर्नी करने वाले हैं, ये सभी डिटेल यहाँ पे आपको शो कर जाती है। यहाँ पे आप नीचे आएंगे तो आपको सीरियल नंबर में पैसेंजर वन टू थ्री इस तरीके से हो सकता है लिखा हुआ देखने को मिले, क्योंकि पैसेंजर का नेम यहाँ पे आपको शो नहीं करता है। यहाँ पे आपको पैसेंजर वन, अगर एक से अधिक लोगों ने बुक कर रखी होगी, एक से ज़्यादा पर्सन ने बुक कर रखी होगी, तो पैसेंजर टू थ्री इस तरीके से आपको लिखा हुआ देखने को मिलेगा। और उसी के आगे आप देख पाएंगे जो भी बुकिंग स्टेटस है, यानी जिस भी समय पे आपकी टिकट बुक हुई थी उस समय उसका स्टेटस क्या था, सीट confirm हुई थी या फिर नहीं, वो स्टेटस यहाँ पे आपको शो करता है। तो यहाँ पे हो सकता है बहुत से लोग ऐसे भी होते हैं जब वो टिकट बुक करते हैं तो उनकी टिकट वेटिंग में होती है, confirm नहीं हो पाती है। आपको यहाँ पे ध्यान देने की जरूरत है जो भी करंट स्टेटस का बॉक्स आपको दिया गया है, यानी आपकी जो Train ticket बुकिंग का करंट स्टेटस है वो क्या है, वर्तमान समय में आपकी जो टिकट है वो confirm हो पाई है या फिर नहीं। अगर यहाँ पे आपको सी एन एफ इस तरीके से लिखा हुआ देखने को मिलता है तो इसका मतलब ये है कि आपकी जो सीट है confirm हो चुकी है। और यहाँ पे आपको सी एन एफ करके उसके आगे स्लैश करके आपका जो कोच नंबर है वो भी शो करेगा और आपका जो सीट नंबर है वो भी यहाँ पे आपको शो कर जाएगा। अगर सिर्फ सी एन एफ ही शो करता है, कोच नंबर और सीट नंबर शो नहीं करता है, तब भी आपकी जो टिकट है वो confirm हो चुकी है, लेकिन आपको सीट नंबर और कोच नंबर अलॉट नहीं हुआ है। ट्रेन चलने के चार घंटे पहले तक आपका जो सीट नंबर है और कोच नंबर है वो भी आपको मिल जाता है। साथ ही साथ सिर्फ confirm यहाँ पे आपको शो करता है, सीट नंबर कोच नंबर आपको नहीं मिला है।
तो ऐसे में आपको ट्रेन चलने से चार घंटे पहले तक यहाँ पे अपना स्टेटस चेक करते रहना है। आपका सीट नंबर और कोच नंबर भी यहाँ पे मिल जाएगा। और यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ और क्लियर कर देता हूँ कि पहले जब भी आप ट्रेन टिकट बुक करते थे तो 120 दिन पहले तक आप बुक कर पाते थे, लेकिन अब इसका जो टाइम पीरियड है घटा दिया गया है। एक नवंबर 2024 से आप सिर्फ 60 दिन पहले तक ही आपकी जो ट्रेन टिकट बुकिंग है वो कर पाएंगे। इसका जो टाइम पीरियड है वो चार महीने से घटा करके दो महीने कर दिया गया है। इस पर मैंने एक सेपरेट वीडियो भी प्रोवाइड करवा रखी है, लास्ट में एंड स्क्रीन में वो वीडियो प्रोवाइड करवा दूंगा, आप चाहे तो उसे भी वॉच कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आपने देखा कि किस तरीके से आप घर बैठे ही बड़ी आसानी से सिर्फ अपने pnr number के माध्यम से चेक कर सकते हैं कि आपकी जो वेटिंग टिकट है उसका करंट स्टेटस क्या है, आपकी जो वेटिंग टिकट है वो confirm हो पाई है या फिर नहीं। उम्मीद है आज की ये वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही, मैं आपसे मिलूंगा एक और नई वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।